तो आपको अच्छी लग रही है ये बुनाई?
ये बहुत सुंदर है और बहुत Simple है, लेकिन बहुत अट्रैक्टिव लग रही है।
हाँ।
और मुझे लगता है इसको पहन के काफ़ी कलरफुल किया जा सकता है चीज़ों को। और ये किसी भी कलर पे चलेगी और इसके टैसल्स भी बड़े कलरफुल बहुत सुंदर लगाए हैं आपने।
तो आपने सुना कि ये कितना Simple और सुंदर डिज़ाइन है। नमस्कार, आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस स्टोल में कितने फंदे पड़े हैं और इसमें कितनी ऊन लगी है ये हम बाद में देखेंगे। पहले हम इसकी बुनाई को समझ लेते हैं। तीन रंग की ऊन हमको चाहिए और ये देखिए मैं थोड़े से फंदों पर सैंपल डालकर दिखाने वाली हूँ। जब भी हम इस तरह का कोई बड़ा प्रोजेक्ट बुनते हैं तो हमें पहले थोड़े से फंदों पर उसके सैंपल को बुनकर ये देख लेना चाहिए कि कौन से नंबर की सलाई उसमें ठीक बैठ रही है। यहाँ पर मैं आठ नंबर से ये बुनने वाली हूँ। हमारा बुनने का तरीका थोड़ा ढीला टाइट होता है तो सलाई उसी हिसाब से थोड़ा एक नंबर आगे पीछे एडजस्ट करी जाती है। मैं डबल ऊन पर फंदे डालने वाली हूँ। उससे जो ये हमारी किनारी है ये ठीक रहती है। बुनाई और किनारी एक समान होनी चाहिए, ये नहीं कि किनारी टाइट हो जाए। बाकी आपकी बुनाई का स्टाइल जैसा भी हो, अगर आप सिंगल ऊन से फंदे डाल रहे हैं तो एक नंबर मोटी सलाई यूज करें। यहाँ पर हमको मल्टीपल ऑफ सिक्स प्लस थ्री, छः के गुणा से जमा तीन फंदों की जरूरत है, तो मैं थोड़े से फंदे डालकर फिर आपको मिलती हूँ। ये हमारे उन्नीस फंदे हो गए, बीस और इक्कीस, छह दूनी बारह, छह तिया अठारह और उन्नीस बीस इक्कीस। इस तरह से आपको जितने भी फंदे डालने हैं, छह का पहाड़ा पढ़िए और तीन फंदे और डाल लीजिए। इसके बाद हम यहाँ पर गांठ लगाते हैं कि हमारा पहला फंदा ढीला ना हो जाए। अब ये जो तीन रंग की ऊन से हम बुनाई करने वाले हैं, तो बुनाई की भाषा में जब तीन रंग की ऊन यूज होती है तो उनको ए बी सी नाम दे दिया जाता है। तो ए कलर से हमने फंदे डाले हैं, अब हम दूसरी ऊन बी कलर यूज करेंगे। ये सफेद रंग की मैंने दूसरी ऊन ली है। आप अपनी मर्जी से कोई भी ऊन तीन कॉम्बिनेशन बनाकर बुनाई कर सकते हैं। अब देखिए बुनाई क्या है, इसको समझिए। तीन फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो और तीन। फिर तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, एक, दो और तीन। यही दोहराना है। तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन। बुनाई बहुत आसान है और देखने में बहुत खूबसूरत लग रही है। आप अच्छे अच्छे रंगों से कॉम्बिनेशन करके बनाएंगे तो बहुत सुंदर शॉल, स्टोल, मफलर बनेगा। अब देखिए जो छह के गुणा से थे हमने तीन सीधे तीन उल्टे बुन लिए। अब आखिरी तीन फंदे बचे हैं, इनको हमें तीन सीधा बुनना है।
बी कलर से हमने अपनी बुनाई कर ली है। अब हमको क्या करना है, रंग बदलना है, सी कलर हमको लगाना है। तीसरा जो रंग है वो हमको अब लगाना है। यहाँ पर मेरे पास ये ग्रीन कलर है, इसी को मैं लगाकर आपको सैंपल बुनकर दिखा रही हूँ। तो ये हमने लगाया और फिर से हमने तीन फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे। बुनाई वही है, सिर्फ हमने रंग बदला है। तो हम ये थोड़े सी बुनकर देखते हैं, फिर हम आगे साइज और फंदों की बात करेंगे। तो देखिए कितनी आसान बुनाई है, सिर्फ तीन फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे हमको बुनने हैं। ये हम आ गए लास्ट में, हमारा जो छह के गुणा वाला हिसाब है वो पूरा हो गया और आखिरी में हमको तीन फंदे सीधे बुनने हैं। यहाँ हमने ऊन जोड़ी थी, इसको हम इसके साथ गांठ लगा देंगे। बाद में इन ऊनों को सफाई से छिपाना है। अब देखिए जब हम यहाँ पर आए हैं तो ये एक कलर हमको मिल गया, जो पहला वाला रंग है ना, ये हमको यहाँ मिल गया। तो इससे हमको वही तीन सीधे तीन उल्टे बुनना है। तो ये देखिए तीन सीधे तीन उल्टे। मैं मिलती हूँ आखिर में पहुंचकर। लास्ट में हम आ गए, आखिरी तीन फंदों को हमें सीधा बुनना है। तीसरे फंदे को हमने बुना और ये हमने जो ऊन जोड़ी थी यहाँ पर, इसको हमें यहाँ पर गांठ लगानी है। तो ये हमने ऊन को संभाल दिया। अब देखिए अब ये हमारी सेटिंग पूरी हो गई है। अब हम मरून कलर से बुनते हुए आए। अब हमको यहाँ पर ये जो हमारा बी कलर है ये मिल गया। बस एक रंग से एक सलाई हमको बुननी है और इतना आसान सा डिजाइन है, रिवर्सिबल ये डिजाइन है, दोनों तरफ बिल्कुल एक जैसा है। एक ऊन से हम बुनते हुए जाएंगे और वहां पर हमको दूसरी ऊन मिल जाएगी। अब देखिए कुछ सलाइयां बुनते हुए हमने इस सैंपल को बुन लिया और कितना सुंदर ये हमारा कलर कॉम्बिनेशन लग रहा है। तो आप अपनी खुशी से, अपनी मर्जी से आप कोई भी कलर कॉम्बिनेशन लेकर ये सुंदर सा मफलर शॉल स्टोल बना सकते हैं। दोनों तरफ से बिल्कुल एक जैसा डिजाइन है। अब हमको लास्ट में क्या ध्यान रखना है, ये हमने शुरुआत जिस रंग से करी थी हमको बंद भी उसी रंग से करना है। तो हम चाहें तो ये अभी हम देखिए पहले एक बुनाई की सलाई बुन रहे हैं, जैसे हम बुनाई कर रहे थे ना, तीन सीधा तीन उल्टा, ये हम पहले एक बुनाई करेंगे और उसके बाद फिर हम इन फंदों को बंद करेंगे इसी रंग से। तो ये मैं सलाई बुनकर फिर मिलती हूँ आपको। तो ये अगर आपको sarada knitting channel के video अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मित्रों के साथ शेयर करें। तो ये देखिए हमने मैरून कलर से आखिरी लाइन अपनी बुनी है और अब हम इसी रंग से बंद करेंगे। तो ये बहुत छोटी सी बात है, लेकिन इसको हमें ध्यान रखना है। इस तरह से नॉर्मल फंदों को हम बंद करेंगे। टाइट नहीं बंद करना है। जैसे शुरुआत वाली किनारी जो है वो हमारे शॉल स्टोल के साइज की रहे, खिंची खिंची, टाइट टाइट ना रहे, भिची भिची सी। उसी तरह से ये फंदे बंद करने के समय भी हमें सावधान रहना है। आप मोटी सलाई लगा सकते हैं, अगर आपके फंदे टाइट आ रहे हैं तो एक दो नंबर मोटी सलाई से ये फंदे आप बंद करें। तो इस तरह से ये हम फंदे बंद करेंगे, बाद में इसमें झालर लगाएंगे। आखिर में आ गए हम, ये लीजिए। और अब हम सबसे लास्ट के फंदे को हमने बंद किया और इसको ऊपर खींच के, थोड़ा सा खींच के इसमें से इस ऊन को निकाल के खींच दिया। तो ये किनारी हमको टाइट नहीं करनी है, इन सब ऊनों को हम छिपाएंगे अच्छी तरह से नॉट लगा के। और देखिए ये जैसे हमारी किनारी है और ये भी हमारी किनारी है, दोनों किनारी एक समान और कितना सुंदर ये हमारा डिज़ाइन। आइए अब हम थोड़े स्टोल के साइज और फंदों की बात कर लेते हैं।
इसमें फंदे हैं 111, 111 और इसमें ऊन जो है वो लगभग 600 ग्राम लगी है। ऊन इससे भी ज़्यादा आपको लेकर बुनाई शुरू करनी चाहिए क्योंकि ऊन का ऊन ऊन का वज़न लंबाई अलग-अलग होती है। और इसकी लंबाई जो है वो 66 इंच और झालर अलग से है और चौड़ाई लगभग 19 इंच के करीब है। अब आपको जितना भी साइज़ बड़ा करना है, छोटा करना है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। बुनाई ना ज़्यादा टाइट हो ना ज़्यादा ढीली हो। आशा है ये सारी बातें आपको समझ में आ गई हैं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।